Hello guys, good evening, welcome to TESTBOOK UP और मैं एपीएस आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने प्लेटफॉर्म TESTBOOK पर। सो जल्दी से आ जाइए फटाफट, सेशन को ज्वाइन करिए और क्लास स्टार्ट होगी। उत्कर्ष उपाध्याय जी, थोड़ा सा पेशेंस, थोड़ा सा सब्र रखा करो, आप लोग एकदम से परेशान हो जाते हो, परेशान नहीं होना, ठीक है। चलिए, और बता दीजिए मुझे ऑडियो और वीडियो, वीडियो दोनों क्लियर हैं आप लोगों को, एक बार बता दीजिए मुझे, फिर हम लोग आगे बढ़ें इसमें। Is the audio video is clear और not? Is the audio video is clear और नॉट? प्रणाम प्रिंस, प्रणाम अरुण, प्रणाम अर्पित, उत्कर्ष, सभी लोगों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। और इस बार आप लोगों को क्या करना है बेटा, याद रखिएगा, इस बार हम लोगों को क्या करना है याद रखिएगा, हम लोगों को बेटा इस बार, चलो वेरी गुड, चलिए। और कोशिश हम लोगों की यही रहेगी इस बार कि हम लोगों का जो परसेंटाइल आए वो ninety nine, ninety nine plus आए, 99 परसेंटाइल प्लस हम लोगों को लेके आना है, ये कोशिश हम लोगों की है। तो कोई भी कमी इस बार नहीं रहनी चाहिए, कोई भी बहाना आपका नहीं चलना चाहिए, क्योंकि आप सब लोगों को पता है कि अभी आपके पास पूरे के पूरे 75 डेज़ हैं, पूरे पूरे 75 दिन हैं आपके पास तैयारी करने के लिए। और इन 75 दिनों में आप आग लगा सकते हो, आप मचा सकते हो, एकदम से पेपर को एकदम हलवा बना सकते हो, ये आपके ऊपर है। बस थोड़ा सा अपने ऊपर सब्र रखिएगा, अपने ऊपर इत्मीनान रखिएगा, भरोसा रखिएगा। और आपका एक और चीज़ रहेगी यहाँ पर कि डेली मैं आपको टॉपिक वाइज आपको क्या करूँगा, यहाँ पर आपको होमवर्क दूंगा। वो होमवर्क कहाँ से दूंगा आपको, TESTBOOK के ऐप पर आप जाइएगा, मैं टॉपिक का नाम बता दूंगा आपको किस सेक्शन में जाना है, और वहाँ से आपको उस पर्टिकुलर टॉपिक पर होमवर्क भी कर लेना है। जिसके लिए अगर आपने अभी तक TESTBOOK का पास परचेज नहीं किया आपने, तो यहाँ पर कर लीजिए बेटा। यहाँ पर ये 499 का है, बट आज अगर मेरा कोड यूज़ करेंगे आप A P S pass, A P S pass अगर कोड यूज़ करेंगे तो यहाँ पर आपको 125 का ऑफ यहाँ पर सीधे सीधे आपको मिल जाएगा। तो आज ही जाइए यहाँ पर और हमारा जो ये कोड है एपीएस पास, इसको यूज़ करिए और 125 ऑफ के साथ पूरे एग्जाम के लिए, पूरे साल के लिए आप पूरा पूरा क्या करिए, ये आप पास इसको, उसको लीजिए, राइट। चलिए बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। और क्लास की पीडीएफ के लिए, क्लास के लिंक के लिए आप यहाँ पर जो मेरा टेलीग्राम ग्रुप है APS Sir TESTBOOK, इसको क्या करेंगे आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा, इसको ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पर आपको क्लास की पीडीएफ, क्लास के लिंक सबको यहीं पर अवेलेबल, अवेलेबल होगा। और आप लोगों को पता है कि मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पर सिंपल सिंपल बताऊं आप लोगों को, मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पर जो शेड्यूल है पूरा पूरा बना दिया है। कितने लोगों ने शेड्यूल डाउनलोड कर लिया आप लोगों ने, जरा बताइए मुझे। आप में से कितने लोगों ने 18 सितंबर तक का जो मैंने शेड्यूल दिया है क्लास का, कितने लोगों ने वहाँ से आप डाउनलोड कर लिया है? मैंने पहले ही दे दिया आप लोगों को, ताकि आप लोगों को विश्वास रहे कि कौन से दिन आपकी कौन सी क्लास चलने वाली है और कौन सी क्लास आपकी चल रही है। तो आप लोगों में से कितने लोगों ने डाउनलोड किया है, उसका उपाध्याय डाउनलोड कर लिया है। चलिए उसी के अकॉर्डिंग क्लासेस चलेंगे आपके, तो तैयारी तैयारी रखिएगा। और क्लास को जितना जल्दी हो सकता है उतना ज़्यादा शेयर कर दीजिए लोगों के पास में और बाकी लोगों के पास में। टेलीग्राम पे दिया मैंने अर्पित गुप्ता, मैंने टेलीग्राम जो हमारा ग्रुप है APS sir TESTBOOK के नाम से, हमारा APS sir TESTBOOK के नाम से है, तो उसको जाइए फटाफट आप लोग टेलीग्राम से, रजनी शाह जी टेलीग्राम से एकदम टेलीग्राम पे जाइए, वहाँ से आप डाउनलोड करिए इसको, ठीक है। चलिए कोई डाउट हो, कोई समस्या हो तो मुझे पूछ लीजिएगा, मैं अवेलेबल रहता हूँ रात के दो तीन बजे तक भी, तो आप मुझसे डाउट अपना पूछ सकते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है इंडस वैली सिविलाइजेशन या आईवीसी या हड़प्पा सिविलाइजेशन। यहाँ से अगर देखो, मैं आपको बताऊँ अगर, तो दोस्त यार यहाँ पर क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं, चाहे वो आपका UPSSC एग्जाम हो, चाहे वो यूपीपीसीएस हो, चाहे एसएससी हो, चाहे वो रेलवे एग्जाम हो, सारे एग्जामों में यहाँ से सवाल पूछे जाते हैं। आपको भी पता है, हमको भी पता है। तो ये टॉपिक आपका थोड़ा सा इंपॉर्टेंट होगा। तो हम लोग चलिए सब लोग आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। आप लोग लक्ष्मी मिश्रा जी आप डाउनलोड कर लीजिएगा, मैं यहाँ बता नहीं पाऊंगा, आप डाउनलोड कर लीजिएगा। पूरा सिलेबस रखिएगा अपने पास। कल से मैं क्या करूँगा, क्लास में पहले आपको बता दिया करूँगा आज की क्लास ये है, कल की क्लास ये है, मैं आपको एक बार शो कर दूंगा, ठीक है बात। चलो आगे बढ़ते हैं इधर। इंडस वैली सिविलाइजेशन, हड़प्पा सभ्यता की बात करें तो हड़प्पा सभ्यता, इंडस वैली सिविलाइजेशन आपके बहुत सारे एग्जामों के लिए क्या है आपका इंपॉर्टेंट है ये, तो इसको पढ़ लीजिए आप। यहाँ से एक क्वेश्चन आना तय है, मतलब ये क्वेश्चन इस टॉपिक से आएगा ही आएगा, आप लिख के ले लो, एक क्वेश्चन यहाँ से आएगा ही आएगा। तो इस एक क्वेश्चन के लिए आज की क्लास है आपकी। करंट शिक्षा सिंह कल से है सुबह सात बजे, कल मॉर्निंग मॉर्निंग सेवन ए एम से आपकी करंट अफेयर्स की क्लास भी शुरू हो रही है, तो इसको भी आप लोग क्या करिए बेटा, एकदम नोट कर लीजिए, कल सुबह सात बजे से। और तीन बजे थ्री पी एम पर आपकी क्लास क्लास कौन चल रही है, लेखपाल की क्लास चल रही है। तो तीन दिन क्लास आपको मिलेंगी, और क्या चाहिए ज़िंदगी में। क्वेश्चन थ्योरी दोनों करवाऊंगा, मैंने बोला था आप लोगों से कि थ्योरी क्वेश्चन दोनों करवाऊंगा। आपके इस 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 बैच की खासियत ये रहेगी, जो आपका बैच मैं चला रहा हूँ यहाँ पर, आपको यहाँ पर सिर्फ क्वेश्चन नहीं मिलेंगे। ऐसा नहीं कि सिर्फ क्वेश्चन करा के हम आपको लॉलीपॉप दे दें, ऐसा कुछ नहीं होगा। हम आपको क्वेश्चन और प्लस थ्योरी दोनों ही करवाएंगे। तो एकदम तैयार हो जाइए इस पॉइंट के लिए, थ्योरी और क्वेश्चन दोनों करने के लिए। चलिए, और फॉर्म नहीं भरा तो फॉर्म भर दीजिए आप लोग। आगे बढ़ते हैं। तो देखो, अगर हम देखें, अगर, अगर मैं हिस्ट्री बात करूँ, इंडस वैली सिविलाइजेशन की बात करूँ, तो इंडस वैली सिविलाइजेशन में हड़प्पा हड़प्पा सभ्यता जो है आपकी इंडस वैली सिविलाइजेशन में, क्योंकि हिस्ट्री जो हमारी शुरुआत होती है वो हमारी कहीं ना कहीं इंडस वैली सिविलाइजेशन से या हड़प्पा से इसकी शुरुआत होती है। और इसको इंडस वैली सिविलाइजेशन के नाम से जाना गया। इसको इंडस वैली सिविलाइजेशन के नाम से क्यों जाना गया, ये बहुत ही बड़ा सवाल आपके सामने आता है। क्योंकि जहाँ पर जैसे अगर मैं बोलूँ कि भाई मैं कहाँ से हूँ, मैं फर्रुखाबाद से हूँ, तो मैं फर्रुखाबाद से जाना चाहूँगा। प्रिंस मान लीजिए कहाँ से आपके, नोएडा दिल्ली से हैं तो दिल्ली से माने जाएंगे, शिक्षा दिल्ली से हैं तो दिल्ली से मानी जाएंगी, राइट। लक्ष्मी जी जो हैं हमारी आ, क्या बोलते हैं, लखनऊ से मान लीजिए तो लखनऊ से मानी जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें आपको एरिया के हिसाब से नाम जो दिए दिए जाते हैं। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन को इंडस वैली इसलिए कहा गया क्योंकि ये पूरी पूरी जो सिविलाइजेशन है जो जहाँ पे पनपी, वो बोलेंगे बेटा आपका कहाँ हो जाएगी, आपका इंडस वैली सिविलाइजेशन या सिंधु नदी किनारे आपका जन्म हुआ है सभ्यता का पूरा ये एरिया आपको दिख रहा है ये वाला, इस पूरे एरिया में आपको जन्म हुआ सिंधु घाटी सभ्यता का। इसी वजह से इसी वजह से आपको क्या माना जाएगा यहाँ पर, इसको सिंधु घाटी सभ्यता कहा गया। पहला पॉइंट, अगर आपसे पूछा जाए कि इसको सिंधु घाटी सभ्यता क्यों कहेंगे, तो सिंधु घाटी सभ्यता कहने के पीछे रीजन सिर्फ सिर्फ सिंपल सिंपल आपका ये है क्योंकि सिंधु नदी के आसपास इस सभ्यता का विकास हुआ, इसको सिंधु घाटी सभ्यता कहते हैं। दूसरा नाम आपने सुना होगा कि इसको बोलते हैं बेटा, क्या बोलते हैं, हड़प्पा सिविलाइजेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? हड़प्पा बोलते हैं। क्या आप में से कोई बता सकता है इसको हड़प्पा क्यों बोलते हैं? क्योंकि आपने गाँव में देखा होगा, गाँव में या घरों में जो बड़ा बेटा होता है तो उसी के नाम से बोला जाता है कि भाई चलिए, जैसे कि प्रिंस है मान लीजिए, प्रिंस के पापा, प्रिंस की मम्मी, <laughs> या अमित के पापा, अमित की मम्मी, तो जो सबसे पहले आता है उसी के नाम से क्या होता है, माँ बाप का नामकरण भी हो जाता है एक टाइम से। तो हड़प्पा सभ्यता यहाँ पर पहली सभ्यता खोजी गई थी कब, 1921 में, 1921 में। और कौन खोजा था इसको? दयाराम साहनी। दयाराम साहनी ने 1921 में सबसे पहले जो सभ्यता खोजी थी वो हड़प्पा खोजी थी। इसी वजह से इसको हम लोग हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से जानते हैं बेटा? हड़प्पा सभ्यता के नाम से जानते हैं। तीसरा पॉइंट आता है यहाँ पे, इसको बोलते हैं बेटा मोहनजोदड़ो बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? मोहनजोदाड़ो बोलते हैं। तो क्यों इसका नाम मोहनजोदाड़ो पड़ा, कभी आपने सोची थी ये बात, क्यों इसका नाम मोहनजोदाड़ो पड़ा? तो मोहनजोदाड़ो नाम पड़ने के पीछे एक सिंपल सिंपल एक छोटी छोटी वजह है इसकी, वो ये है कि यहाँ पर पहले जब लोग जब अपने जानवर वगैरह चराने जाते थे, बच्चे वहाँ पर खेलने जाते थे, तो यहाँ पर एक टीला हुआ करता था, जैसे जो सीटाडेल आपको दिखता है वो एक टीले में तब्दील हो चुका था। वहाँ टीले पर लोगों को हड्डियाँ मिलती थी, बोन्स मिलती थी, पुरानी चीज़ें मिलती थी। तो हड्डियाँ मिलती थी वहाँ पर, आदमियों की हड्डियाँ मिलती थी, तो लोगों को लगता था कि यार ना ये मरे हुए लोगों का टीला है, तो इसको बोला गया मृतकों का टीला। क्या बोला गया इसको? मृतकों का टीला कहा गया। क्या कहा गया इसको? मृतकों का टीला कहा गया। अब जो मृतकों का टीला इसको कहा गया, और इसी को सिंधी भाषा में, क्योंकि ये सिंध एरिया में पाई गई थी मोहनजोदड़ो, तो सिंधी भाषा में इसको बोला जाता था क्या? मोहनजोदाड़ो। क्या बोलते जाते थे इसको? मोहन जो दाड़ो, मतलब मरे हुए लोगों का स्थान या मरे हुए लोगों की जगह। तो वहीं से मोहनजोदाड़ो, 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 ये पड़ गया क्या? मोहनजोदाड़ो। तो यहाँ से आपका नाम पड़ गया इसका मोहनजोदाड़ो। तो मोहनजोदाड़ो इसलिए इसको कहते हैं। ये पॉइंट क्लियर आप लोगों का? चलिए, मृतकों का टीला या मोहन मोहनजोदाड़ो या माउंट ऑफ द डेड भी बोलते हैं उसको, माउंट ऑफ द डेड के नाम से भी जानते हैं। डेड नहीं, डेड, माउंट ऑफ डेड।
ये तो हो गई सिंपल से आपकी तीन बातें हो गई, ठीक। आगे बढ़ते हैं। अब मैं कुछ टाइम पीरियड की बात कर लेता हूँ। अगर टाइम पीरियड की अगर बात करें तो सिंपल सिंपल बात है कि इसका जो टाइम पीरियड रहा है वो रहा है कि कब से कब तक, तैंतीस सौ से लेकर तैंतीस सौ बीसी से लेकर इसका टाइम पीरियड रहता है कहाँ तक आपका, लगभग लगभग ये चलती है हमारी सभ्यता लगभग लगभग ये करीब बारह सौ पचास, बारह सौ पचास बीसी तक चलती है। पहली बात तो ये नोट कर लीजिएगा। लेकिन ये पूरा पीरियड है जो मैच्योर पीरियड इसका नहीं कहा जाता है। अगर आपसे पूछा जाए, ये सवाल आपका पूछा गया था आपके स्टेट पीसीएस में कि हड़प्पा सभ्यता का मैच्योर पीरियड या बोला जाए तो इसका जो पीरियड काल है वो कितना रहा है, तो ये पच्चीस सौ से पच्चीस सौ से जो सत्रह सौ पचास बीसी तक का टाइम है, ये हड़प्पा सभ्यता का सबसे मैच्योर पीरियड, सबसे स्वर्णिम युग या सबसे गोल्डन एज कही गई है, जहाँ पर हड़प्पा सभ्यता ने पूरा विकास किया। और सत्रह सौ पचास के बाद इसका जो पतन है वो होना शुरू हो जाएगा और आखिरी में आते आते बारह सौ पचास बीसी या यूं कह लें कि हज़ार बीसी तक इसका पतन हो जाएगा। ठीक है बात। चलिए अब देखो ग्रीक ने इनको क्या बोला, इसको इंडो बोला, इंडो बोला, इंडस वैली सिविलाइजेशन बोला। और इंडो क्यों बोला, क्योंकि वो जो इंडस वैली है या इंडस रिवर है, देखो इंडस रिवर, इंडस रिवर, एक तो आपकी इंडस रिवर हो गई, इंडस रिवर की जो वैली है उसको क्या बोलते हैं अपन लोग, इंडस वैली बोलते हैं। क्या बोलते हैं, इंडस वैली बोलते हैं। और यहाँ के रहने वाले लोगों को ये लोग क्या कहते थे, इनको इंडोई कहते थे। क्या कहते थे, इंडोई कहते थे, इंडोई। तो इस वजह से ये इंडस वैली सिविलाइजेशन हुआ और यहीं से आपका नाम पड़ेगा इंडिया। क्या पड़ेगा नाम आपका, इंडिया पड़ेगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे कुछ पूछे जाते हैं कि भाई उत्तर में सबसे पॉइंट कौन सा है, दक्षिण में सबसे पॉइंट कौन सा है, आप पूरब में पॉइंट कौन सा है। तो अगर इसकी बात करें अपन लोग तो जम्मू कश्मीर याद रखिएगा। अगर मैं इंडिया के यहाँ बात करूँ इस तरीके से, थोड़ा सा मैप बनाने की कोशिश करते हैं अपन। चलिए बहुत अच्छा नहीं बना बट हाँ ठीक है, कोशिश जारी रहेगी। आगे बढ़ते हैं इधर। तो जम्मू कश्मीर बात करें, जगह पड़ती है उसको बोलते हैं मांडा। जैसा यहाँ बात करें तो पड़ेगी आपकी कौन सी, यहाँ पड़ेगी मांडा पड़ेगी, मांडा। और ये कौन सी नदी किनारे है, ये चिनाव नदी किनारे है, चिनाव नदी किनारे पड़ती है। तो एक पॉइंट तो आपका ये हो गया, ये सबसे उत्तर में पॉइंट है। अगर दक्षिण की बात की जाए यहाँ पर तो दक्षिण पड़ेगा आपका दायमाबाद, जो कि आपका महाराष्ट्र में पड़ता है। दक्षिण पड़ेगा आपका दायमाबाद, दायमाबाद जो कि कहाँ पड़ता है बेटा, महाराष्ट्र में पड़ता है, गोदावरी नदी के किनारे, महाराष्ट्र में पड़ता है और गोदावरी नदी के किनारे पड़ता है ये। तो ये दो पॉइंट हो गए, ठीक है। अगर मैं इधर बात करूं आपके सबसे पश्चिम बात करूं तो पश्चिम में आपका जो दास्त नदी पड़ती है, दास्त रिवर, दास्त नदी के किनारे एक स्थान पाएगा जिसको बोला गया बलूचिस्तान। क्या बोला गया इसको, बलूचिस्तान कहा गया। तो ये पॉइंट आपका यहाँ पड़ेगा। और सबसे अगर पूरब की बात करें तो आपका यहाँ पर एक पड़ता है मेरठ के पास में, यूपी, यूपी मेरठ में पड़ता है हमारा, जिसका नाम है आलमगीरपुर। तो इस तरीके से देखेंगे अगर इसको ऐसे मिलाएंगे तो ये पूरा पूरा ये क्या बनाता है, एक रेक्टेंगल बनाता है, एक चतुर्भुज बनाता है, ये पूरा पूरा एरिया। और ये पूरा रीजन कहलाया जाता है हड़प्पा सिविलाइजेशन या इंडस वैली सिविलाइजेशन के नाम से इसको जानते हैं। तो ये चारों पॉइंट आपको याद रहने चाहिए कि सबसे पूरब में पॉइंट कौन सा है, सबसे आपका पश्चिम में पॉइंट कौन सा है, उत्तर में पॉइंट कौन सा है और दक्षिण में पॉइंट जो है वो कौन सा है। चलिए ठीक है बात, वेरी गुड। यहाँ से कोई दिक्कत आप लोगों को?
चलो अब देखो, अगर आपसे सवाल पूछा जाए कि जो, जो आपका नॉर्थ और साउथ पॉइंट है, इस नॉर्थ और साउथ पॉइंट के बीच में कितनी डिस्टेंस पाई जाती है, तो आपका जवाब क्या होगा? तो ये जो नॉर्थ और साउथ पॉइंट आपका यहाँ से लेके यहाँ तक जो पॉइंट आएगा, नॉर्थ और साउथ वाला, इनके बीच में जो डिस्टेंस पाई जाएगी, मतलब जम्मू कश्मीर और महाराष्ट्र के बीच में, ये है हमारी 1400 किलोमीटर के आसपास, 1400 किलोमीटर के आसपास। इधर देखेंगे आप आलमगीरपुर से मेरठ की तरफ, आलमगीरपुर से आपके मेरठ की तरफ करेंगे, यहाँ पर पड़ेगा आपका कितना, 1600 किलोमीटर के आसपास, ठीक है, 1600 किलोमीटर पड़ेगा ये। तो 1400 1600 मतलब ये दो डायगोनल बनते हैं इसके, इसी वजह से ये थोड़ा सा रेक्टेंगल के शेप में हमारा बनता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये आप देख रहे होंगे यहाँ पे आपको दिख रहा है आपको हड़प्पा सिविलाइजेशन इस तरीके से। तो ये देख सकता होगा आप लोगों को, ये पूरा पूरा जैसे लग रहा है कि पूरा पूरा एक शहर था जो कि क्या हो गया बाद में वीरान हो गया। और इस पूरे शहर में अगर हम देखेंगे ध्यान से यहाँ पर देखेंगे तो ये आपको कुछ ऊंची सी जगह दिख रही होगी, इस जगह पर ये कुछ ऊंची जगह दिख रही होगी। ये ये ऊंची जगह क्या है, इसी को बोला गया गया सीटाडेल। इसको क्या बोला गया, सीटाडेल बोला गया, या इसको कहीं पर बोला जाता है गढ़ी बोला जाता है। क्या बोला जाता है, गढ़ी बोला जाता है। चलिए, ये सबसे ऊंचा स्थान माना जाता था। बाकी दिख रहे हैं आपको छोटे मोटे घर हुआ करते थे ये, ये आपको छोटे मोटे क्या दिख रहे हैं यहाँ पे घर दिख रहे हैं, जहाँ पे लोग नॉर्मल लोग रहते होंगे यहाँ पर इस तरीके से। ये आपको दिख रहे होंगे इधर, ये घर दिख रहे होंगे ये। बाकी आपको सिविलाइजेशन दिख रहा है। और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये ग्रेट स्नाना घर, ये दिख रहा होगा स्नाना घर, इसको बोला गया ग्रेट बाथ बोला गया। ये जो दिख रहा है आपको, ये क्या बोला गया, इसको ग्रेट बाथ कहा गया, ग्रेट बाथ कहा गया, विशाल स्नानाघर कहा गया। तो लोगों ने ये सब सभ्यता देखकर, यहाँ की जो खुदाई करी इसको देखकर लोगों ने सिर्फ अनुमान लगाया है कि यहाँ पर क्या क्या चीज़ें पाई गई होंगी, कैसे कैसे चीज़ें रही होंगी, क्योंकि इसकी जो लिपि है यानी कि जो स्क्रिप्ट है उसको पढ़ा नहीं जा सका है। स्क्रिप्ट की बात करें तो लिपि की बात करें, इस लिपि को अभी भी किसी ने पढ़ा नहीं है, पढ़ा नहीं है, पढ़ा नहीं जा चुका है। आप देखिएगा तो कोई भी इसको नहीं पढ़ पाया, जिस वजह से ये लिपि अभी भी पढ़ी नहीं है। ठीक है बात। चलिए सर, इस क्लास का पीडीएफ कहाँ पर मिलेगा? इस क्लास का पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगा बेटा, जहाँ पर आप ज्वाइंड हैं आप सब लोग, वहाँ पर मिल जाएगा इसको। ठीक है, आगे बढ़ते हैं इधर। ये सीटाडेल हो गया आपका। चलिए आगे देखते हैं बेटा, ये देख सकते हो आप लोगों को, ये हमारी जो मोहरें हैं ये प्राप्त हुई हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन के। तो जो सील्स वगैरह प्राप्त हुई हैं वो हमारे यहाँ से प्राप्त हुई हैं, आप देख सकते होंगे यहाँ पर। और हर सील पर कोई ना कोई आकृति छपी हुई थी, आकृति पड़ी हुई थी। तो इन्हीं आकृतियों से हमने अनुमान लगाया कि ये किसकी पूजा करते थे, किस भगवान को मानते थे। जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे होंगे यहाँ पर, यहाँ पर आपको ये बुल दिख रहा है, सांड दिख रहा है। इसके अलावा यहाँ पर आपको देख रहे हैं, यहाँ पर पशुपति दिख रहे हैं, पशुपति के बाद इनके आसपास कुछ जानवर दिख रहे हैं, यहाँ पर भी जानवर दिख रहा है, यहाँ पर भी आपको जानवर दिख रहा है। ठीक है, अब जो जानवर दिख रहे हैं आपको, तो यहाँ से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये लोग जानवरों को, प्रकृति को, नेचर को बहुत मानते हैं और किसी भगवान की, जैसे ब्रह्मा, विष्णु, महेश, शंकर जी, इन सब की किसी की भी मूर्ति हमको यहाँ पर देखने को नहीं मिली है। यहाँ पर लोगों को इंद्र भगवान, नेचर, पेड़ पौधे, पशु पक्षी और मदर गॉडेस यानी कि हमारी जो मातृ देवी होती है, इनकी पूजा होती थी और किसी की पूजा यहाँ पर नहीं होती थी। ठीक है, चलिए अब यहाँ से कुछ फैक्चुअल चीज़ें देख लेते हैं, जो फैक्चुअल चीज़ें हैं उनको हमें एक बार क्या कर लेना है, उनको याद कर लेना है कि क्या क्या फैक्ट हमको यहाँ से याद करने हैं। ठीक है बात, चलो वेरी गुड। यहाँ देखें बेटा, अगर देखा जाए यहाँ से कि कितनी साइटें पाई गई हैं तो 1400 इंडस वैली सिविलाइजेशन में 1400 साइट्स पाई गई हैं, जिसमें कि आपकी 925 जो साइट्स हैं वो आपके इंडिया में मिलती हैं। 475 साइट्स की बात करिए तो कहाँ मिलती हैं बेटा, ये पाकिस्तान में पाई जाती हैं। और इन 1400 की 1400 आपको याद नहीं करनी है, सारी याद नहीं करनी है, मुश्किल से 10-12 साइट्स हैं, इन 10-12 साइट्स को आप लोग क्या कर लीजिए, याद कर लीजिए। इतना आपके लिए याद करना बहुत ही काफ़ी होगा। जैसे कि बात करें आमरी, तो आमरी की खोज किसने की बेटा, एन जी मजूमदार ने की 1935 में, और ये कहाँ पर स्थित है, सिंधु नदी के तट पर स्थित है। कालीबंगन, कालीबंगन की खोज करते हैं घोष उन्नीस सौ तिरपन में, कहाँ पर स्थित है, राजस्थान में घग्गर नदी के किनारे स्थित है। लोथल की बात करें तो लोथल पड़ेगा आपका आर राव के लिए खोज की उन्नीस सौ तिरपन में, और पड़ेगा आपका गुजरात में स्थित है ये भोगवा नदी के किनारे। और सुरकोतड़ा की बात करें, सुरकोटदा जेपी जोशी उन्नीस सौ चौंसठ, कहाँ पर पड़ेगा ये, गुजरात में पड़ेगा सुरकोतड़ा। इसके साथ साथ में ये कई सारी नदियां हम लोगों से पूछी जाती हैं कि भाई कौन सी साइट आपकी कौन सी नदियों के किनारे है। जैसे कि हड़प्पा की बात करें तो हड़प्पा आपकी रावी नदी किनारे है, Harappa situated on the Ravi river. Mohenjodaro किसके किनारे, इंडस नदी किनारे है, ठीक है। चौंदड़ो की बात करें तो इंडस नदी किनारे है। लोथल की बात करें तो ये भोगवा नदी किनारे है। कालीबंगन की बात की जाए यहाँ पर तो घग्गर नदी किनारे है। Dholavira Luni river, Surkotada Sabarmati river, Banawali Saraswati river, और रोपड़ जो है आपका आपका यहाँ रोपड़ पड़ेगा आपके सतलज नदी के किनारे। और इस मैप में आप देख सकते होंगे यहाँ पर जितनी भी आपको साइटें दिख रही हैं, चाहे वो आपकी आ, चाहे आपकी आ, क्या बोलते हैं कोई साइट हो, यहाँ पर जितनी साइटें आपको दिख रही हैं सारी की सारी साइट्सें हो जाएंगी वो आपकी बिलोंग करती हैं किसी भी नदी के किनारे, ठीक है। जितनी आपको ये येलो मार्क दिख रहे हैं ना, जितने आपको येलो मार्क दिख रहे हैं गोल गोल, ये सारी की सारी इंडस वैली सिविलाइजेशन की साइटें हैं जो कि पाई गई हैं, और सारी सारी नदियों के किनारे हैं। जैसे आप देख रहे होंगे आमरी यहाँ पर है, चौंदड़ो है, कोट दीजी है, बालाकोट है, मोहनजोदाड़ो है, ठीक है बात है, देख सकते हैं सिंध, सिंध हो गया आपका। और इधर आपका देखेंगे धौलावीरा आपकी यहाँ पाई जाती है, सुरकोतड़ा हो गई यहाँ पर, और इधर आपकी रंगपुर हो गई, लोथल हो गई, लोथल आपकी यहाँ पर देख सकते होंगे गुजरात में यहाँ पर है, ठीक है। तो ये सारी साइटें पाई गई हैं सिंधु घाटी सभ्यता की, इतनी साइटें खोजी गई हैं, चौदह सौ साइटें। पहली खोजी गई थी हड़प्पा, उसका जब खोदना शुरू किया इन लोगों ने तो चौदह सौ साइट पूरी पूरी यहाँ पर मिली। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ से एक ट्रिक आती है भाई, इनकी जो नदियाँ नदियाँ मिलती हैं, नदियों को कैसे याद किया जाए, तो सिंपल आप याद रखिएगा। अभी मैं ट्रिक बता दूंगा आप लोगों को किस ट्रिक से आप इनकी नदियों को, शहरों को याद कर सकते हैं। जैसे कि आपको याद रखना है लोभी मौसी का कंघा, लोभी मौसी का कंघा रमा ने ले लिया तो उसे उसने रोस में आकर बस से कुचल दिया। रोस में आकर उसे उसे क्या किया, उसने बस से कुचल दिया, ठीक है बात, बस से क्या कर दिया, कुचल दिया। तो यहाँ से आप इसकी जो जो आपकी क्या बोलते हैं नदियाँ याद रख सकते हैं, जैसे लोभी, तो लो से क्या हो गया, लोथल हो गया, लो से क्या हो गया, लोथल हो गया, और भी से क्या हो जाएगा, भोगवा हो जाएगा। तो लोथल किस नदी किनारे है बेटा, ये भोगवा नदी किनारे है, इसको याद रखिएगा। मौसी की बात करें यहाँ पर, मौ से क्या हो जाएगा, मोहनजोदड़ो।
मो से क्या हो जाएगा? मोहनजोदड़ो। सा से क्या हो जाएगा यहाँ पर? सिंधु नदी के किनारे पड़ेगा ये, ठीक है। कंगा से क्या हो जाएगा? कन से हो जाएगा काली बंगन, काली बंगन हो जाएगा यहाँ से काली बंगन। और घग से क्या हो जाएगा आपका? घग्गर हो जाएगा, ये घग्गर नदी के किनारे है, घग्गर नदी के किनारे पड़ेगा ये। और रमा से क्या हो जाएगा? रा से क्या हो जाएगा आपका? रमा, याद रखिएगा, रा से क्या हो जाएगा बताइए फटाफट, रा से क्या हो जाएगा जरा बताएं। रमा ने ले लिया, कोई बताएगा मुझे? चलिए वेरी गुड, रेणु मौर्य, उत्कर्ष उपाध्याय, ठीक है। तो बस से हो जाएगा आपका बनावली, बनावली कहाँ पड़ेगा आपका? सरस्वती नदी किनारे पड़ेगा। बनावली कहाँ पड़ेगा ये? सरस्वती नदी किनारे पड़ेगा, सरस्वती नदी के किनारे पड़ेगा यहाँ पर। और रोज से हो जाएगा आपका रोपड़, रोपड़ कहाँ हो जाएगा? रोपड़, रोपड़ पड़ेगा आपका किस नदी किनारे? सतलज, सतलज नदी किनारे, सतलज नदी किनारे पड़ेगा। तो ये सारी नदियाँ आप इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, इसको याद कर सकते हैं। लोभी मौसी का हरा कंगा, अरे हरा तो भूल ही गया मैं, हरा कंगा, कंगा कैसा था? हरा था, तो हरा से क्या हो जाएगा? हरा। हा से क्या हो जाएगा? हड़प्पा, हा से हो जाएगा हड़प्पा। और रा से क्या हो जाएगा? रावी नदी, रा से क्या हो जाएगा? रावी नदी। तो हड़प्पा कहाँ पड़ेगा बेटा? ये रावी नदी के किनारे पड़ेगा। तो ये भी आप भूल गए थे। चलिए वेरी गुड, ऐसी ट्रिक्स आपको मिलती रहेंगी, बहुत सारी ट्रिक्स आपको मिलती रहेंगी, तो इसके लिए आप लोग बिल्कुल भी परेशान मत होइएगा। काफ़ी ट्रिक्स आपको मिलने वाली हैं आगे आपके पूरे सिलेबस में। बस इसके लिए आपको डेली क्लास करनी पड़ेगी, डेली क्लास में आना पड़ेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे कुछ आपको दिख रहे होंगे, यहाँ पे कुछ आपको फोटो दिख रहे होंगे आपको, जैसे कि ये बोले तो ब्रॉन्ज की आपकी जो मूर्ति मिली है यहाँ पर, ये ब्रॉन्ज की मूर्ति मिली है हम लोगों को। क्या मिली है बेटा यहाँ पर? ब्रॉन्ज की मूर्ति मिली यहाँ पर, देख सकते होंगे आप, ये मूर्ति ब्रॉन्ज की मिली है यहाँ पर। इसके अलावा यहाँ पर दाढ़ी वाले बाबा की फ़ोटो मिली है, ठीक है, दाढ़ी वाले बाबा की फ़ोटो मिली है। और ये दाढ़ी वाले बाबा की फ़ोटो को अगर आप ध्यान से देखें तो ये फ़ोटो कुछ याद दिला रही होगी आपको। चलिए इन दाढ़ी वाले बाबा के अगर फ़ोटो देखें आप तो इनकी फ़ोटो जो आपको, चलिए फ़ोटो आपको कुछ याद दिला रही होगी। चलिए ये मिला आपको यहाँ पर दाढ़ी वाले बाबा की फ़ोटो मिली यहाँ पर, बियर्ड मैन फ़ोटो मिली यहाँ पर। इसके अलावा वहाँ पर कुछ कब्रें मिली हैं आपको, कब्रों में देखा जाए तो डबल बरियल सिस्टम मिला है, मतलब ये दोनों दो सब दफनाए जाते थे यहाँ पर, तो एक सब के साथ दूसरा सब दफनाया जाता था। कभी कभार किसी सब के साथ किसी जानवर को दफना देते थे। सबके अंदर आपका मटके मिले हैं, मटकों के पास बर्तन रखे मिले हैं, उनमें आपके अनाज वगैरह मिले हैं। तो ऐसा माना जाता था, अब देखो यहाँ पे दोनों दोनों के आगे दफनाए गए हैं, तो ऐसा माना जाता है हो सकता है कि यहाँ पर सती प्रथा जैसी कोई रीत रही हो जहाँ पर पत्नी के बाद पति को, पति के साथ पत्नी को दफना देते हों, <coughs> या मान लीजिए कुछ और भी चीज़ें हो सकती हैं, बट कोई भी इसका फाइनल कंक्लूजन यहाँ पर नहीं निकल पाया है। चलिए, या हो सकता है कपल होते हो, या या हो सकता है कि दो प्यार करने वालों को यहाँ पर सज़ा दी जाती हो, ये भी हो सकता है। अगर नेगेटिव सोचें तो, तो ये भी तो हो सकता है कि भैया दो दो प्यार करने वालों को सज़ा के रूप में जिवाल में चुनवा दिया गया जिंदा, ऐसा भी हो सकता है। बट ऐसा होगा नहीं, क्योंकि अगर ऐसा होता तो वहाँ पर ये अनाज दाना पानी ये सब नहीं रखते वहाँ पर। चलिए आगे बढ़ते हैं इधर।
दीवारें मिली वहाँ पर, दीवालों में आपकी जो ईंटें यूज हुई वो ईंटें एकदम से पकी हुई ईंटें, जैसे आज के डेट में लोग ईंटों का यूज करते हैं उसी तरीके से पकी हुई ईंटों का इस्तेमाल यहाँ पर किया गया है, इनका यूज हुआ। इसके साथ साथ में यहाँ पर लोथल में देखा जाए तो डॉकयार्ड पाया गया, इसको पत्तन बोलते हैं। तो डॉकयार्ड या बंदरगाह कहाँ पाया गया आपका? लोथल में पाया गया, उसको याद रखिएगा। लोथल में क्या पाया गया आपका? डॉकयार्ड पाया गया, ठीक है। ये लोथल आपकी जगह पड़ती है। लोथल किस नदी किनारे है हमारा? ये भोगवा नदी किनारे है, भोगवा रिवर के किनारे है। और यहाँ पर देखा गया कि क्या पाया गया? डॉकयार्ड पाया गया। यहाँ से क्या होता था? बंदरगाह पाया गया, बंदरगाह। और जहाँ से बंदरगाह क्यों बनाए जाते हैं? व्यापार करने के लिए, यहाँ से व्यापार होता था। इसके अलावा यहाँ पर नाप तौल की चीज़ें मिली हैं, नाप तौल के यहाँ पर क्या मिले हैं? सामान मिले हैं। नाप तौल के सामान के साथ साथ में यहाँ पर जैसे कि चेस होता है, शतरंज होता है, शतरंज जैसा एक गेम मिला, एक खेल मिला है कि जो लोग यहाँ पर खेला करते थे। इसके साथ साथ में यहाँ से चावल की भूसी भी मिली है, मतलब चावल की क्या मिली है? भूसी मिली है। तो ये सब चीज़ें आपको लोथल से मिली हैं आपकी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट ये देख सकते हैं आप यहाँ पर ये सीटाडेल माना गया। तो ऐसा माना गया कि जो सीटाडेल था यहाँ पर ये सबसे ऊंची जगह हुआ करती थी। तो यहाँ पर हो सकता है कि राजा या यहाँ के जो कुलीन लोग हुआ करते थे या वो लोग जहाँ यहाँ पर रूल करते होंगे वो लोग यहाँ पर रहते थे। जिस तरीके से बाद में आपने इतिहास में देखा गढ़ बनाए जाते थे, किले बनाए जाते थे, हो सकता है कि ये किले के जैसा हो और लोग यहाँ पर क्या हो रहते हो, जो कुलीन वर्ग है, और बाकी नॉर्मल लोग कहाँ रहते हो, यहाँ पर नीचे रहते हो, ऐसा भी यहाँ पर माना गया, ठीक है बात। चलो इसके अलावा देखेंगे यहाँ पर कुछ हमारी साइट से उनको देख लेते हैं एक बार इस, इस स्पीड में। हड़प्पा की बात करें, अगर हड़प्पा साइट की बात करें तो हड़प्पा में याद रखिएगा कि दयाराम साहनी, दयाराम साहनी ने 1921 में क्या की, इसकी खोज की, दयाराम साहनी ने 1921 में। इसके अलावा याद रखिएगा कि ये रावी नदी के किनारे पाया जाता है, रावी नदी के तट पर पाया जाता है। और सबसे अच्छी बात है यहाँ पर क्या मिला है हमारा, मानव शरीर की रचना मिली है, मानव शरीर की रचना मिली है और सैंड स्टोन की, मतलब मूर्ति की बनी हुई हमारे मानव के क्या मिले हैं, चित्रकारी मिली है, यहाँ पर मूर्तियाँ मिली हैं, इसको नोट कर लीजिएगा। इसके अलावा यहाँ पर अनाज भंडार देखने को मिले हैं, ग्रेनरीज मिली हैं और बैलगाड़ी भी कहाँ से प्राप्त हुई है आपको, हड़प्पा से प्राप्त होती है बैलगाड़ी। क्या प्राप्त होती है यहाँ पर, बैलगाड़ी प्राप्त होती है, ठीक है बात। चलो आगे देखते हैं इधर। फिर आपका मोहनजोदड़ो की बात करें, मोहनजोदड़ो को माउंट ऑफ द डेड कहा जाता है, माउंट ऑफ द डेड या मृतकों का टीला कहा जाता है। और इसकी जो खोज की है वो आर डी बनर्जी ने 1922 में की, 1920 में की। आर डी बनर्जी ने 1922 में इसकी खोज की, मोहनजोदड़ो या माउंट ऑफ द डेड की की, ठीक है बात। आगे बढ़ते हैं इसके साथ और इधर देखेंगे कि कहाँ पर पाई जाएगी बेटा, ये जो पंजाब है ना, जो अभी किसमें पड़ता है, पाकिस्तान में पड़ता है। तो पंजाब किसके अंडर में जो है अभी पाकिस्तान में चला गया है, वहाँ पर ये हमारा मोहनजोदड़ो पाई जाती है। किस जगह पर, इंडस रिवर के किनारे पाई जाती है। डायरेक्टली सवाल पूछा जाता है यहाँ से कि आपकी मोहनजोदड़ो किस नदी किनारे है, तो इंडस नदी किनारे है। इसके अलावा बोले तो यहाँ पर ग्रेट बाथ मिला है, यानी कि स्नानागार यहीं से हमको प्राप्त हुआ है।
स्नानागार प्राप्त हुआ है। ग्रीनरी या बोले तो अनाज भंडार प्राप्त हुए हैं, अनाज भंडार के लिए जो जगह है वो यहाँ से प्राप्त हुई है, ठीक है। और नाचने वाली लड़की की वो मिली है, मूर्ति मिली है, ब्रॉन्ज डांसिंग गर्ल मिला है यहाँ से। और इसके साथ साथ में पशुपति महादेव की मोहर मिली है। इसके अलावा दाढ़ी वाले आदमी की प्रतिमा मिली है और कॉटन का यानी कपास का बुना हुआ टुकड़ा भी मिला है, जहाँ से पता लगता है कि ये लोग कपास के बारे में भी जानते थे और कपास के साथ साथ में ये आ, कपड़े के बारे में भी जानते थे, कपड़ा बनाना भी ये लोग जानते थे। ये सारी बातें पता लगती हैं हमको इन सब मिली हुई चीज़ों से, राइट। आगे बढ़ते हैं, फिर आता है आपका सुतकांगडोर। सुतकांगडोर क्या है यहाँ पर देखेंगे, अगर सुतकांगडोर की बात करें तो सुतकांगडोर की खोज जो की बेटा उन्नीस सौ उन्नीस में, उन्नीस सौ उनतीस में स्टीन ने की। और यहाँ से आपको याद करना है कि ये कहाँ पर पाया जाएगा। ये बेटा आपका पाकिस्तान में पाया जाता है, दास नदी के किनारे, ठीक है। जो बलूचिस्तान बलूचिस्तान एरिया है, बलूचिस्तान एरिया में आपका दास नदी के किनारे पाया जाता है। और ये इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए इसलिए है क्योंकि ये एक ट्रेड पॉइंट हुआ करता था हड़प्पा और बेबीलोन के बीच में। This is a trade point between the Harappa and the Babylon. मतलब ये दास नदी पर है, हड़प्पा और हड़प्पा और बेबीलोन के बीच में ये क्या था, एक व्यापारिक स्थल था, ट्रेड पॉइंट था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ तक कोई सवाल आप लोगों का किसी तरीके का, तो जो भी आपके डाउट है वो पूछते रहिएगा यहाँ पर। आगे बढ़ते हैं, चौहदोड़ो यानी कि आमरी। चौहदोड़ो या आमरी की बात करते हैं। चौहदोड़ो जिसकी खोज की किसने बेटा, एन जी मजुमदार ने 1931 में की। और इसके अलावा ये सिंध एरिया में पाया जाता है, याद रखिएगा इंडस रिवर के किनारे पाया जाता है चौहदोड़ो, ठीक। चौहदोड़ो क्यों किस लिए फेमस है, क्योंकि यहाँ पर मनका बनाने की दुकानें मिली हैं, मतलब वहाँ पर बीड मेकर्स की शॉप मिली हैं जो कि क्या बनाते थे, मनका बनाते थे। और यह सवाल बहुत बार पूछा गया है कि एक बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते के जो पदचिन्ह प्राप्त हुए हैं ये किस जगह से प्राप्त हुए हैं, तो कहाँ से हो जाएंगे बेटा, चौहदोड़ो। कैसे इसको याद रखेंगे, चा से हो जाएगा, चा से चौहदोड़ो, चौहदोड़ो और चा से क्या हो जाएगा, चिन्ह हो जाएगा। तो बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते के पद चिन्ह जो कि एक जातक कथाओं के बारे में बताते हैं, ये हमको कहाँ मिला है, चौहदोड़ो में प्राप्त हुआ है, ठीक है बात। आगे बढ़ते हैं इधर। और अगर मैं बोलूँ आप लोगों से कि आमरी, आमरी जो है इसकी खोज करने हैं कौन, एन जी मजुमदार 1935 में, 1935 में करते हैं। और इंडस नदी के किनारे ये भी साइट पाई जाती है। और इसका सबसे अच्छी जो याद रखने वाली चीज़ है वो क्या आप लोगों के लिए, वो है आपका एंटीलोप एविडेंस, इसको बोलते हैं मृग प्रमाण बोलते हैं। तो एंटीलोप एविडेंस हमको कहाँ से प्राप्त हुआ है, ये हमको आमरी से प्राप्त हुआ है। आमरी एक साइट पड़ती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं इधर, फिर बढ़ते हैं कालीबंगन। कालीबंगन और लोथल के बारे में जान लेते हैं। कालीबंगन की बात करें तो कालीबंगन की जो खोज की है वो किसने की है, घोष ने उन्नीस सौ तिरपन में खोज की है इसकी। राजस्थान में पाया जाता है और घग्गर नदी के किनारे पाया जाएगा कालीबंगन। सबसे अच्छी बात यहाँ से जानने वाली ये है कि यहाँ से क्या पूछा जा सकता है कि अग्नि वेदिकाएं, अग्नि वेदिकाएं या जिसको हम लोग बोलते हैं फायर अल्टर्स, फायर अल्टर्स या अग्नि वेदिकाएं कहाँ से मिली हमको, कालीबंगन से प्राप्त हुई हैं। ऊँट की हड्डियाँ प्राप्त हुई हैं क्योंकि ऑब्वियस बात है ऊँट तो वहाँ पे यूज होता ही था। इसके अलावा लकड़ी का हल प्राप्त हुआ है कहाँ से आपका, कालीबंगन से, ठीक है बात, कालीबंगन। और बैंगल्स यानी कि चूड़ियाँ, चूड़ियाँ भी हमको मिली है कहाँ से, कालीबंगन से मिली हैं। तो इसलिए कालीबंगन आपके लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है। और नेक्स्ट आपका लोथल, ये लोथल से एक सवाल पूछा जाएगा, याद रखना ये चीज़।
लोथल, लोथल की खोज की बेटा आर राव ने उन्नीस सौ तिरपन में की थी। और लोथल जो पाया जाता है कहाँ पाया जाता है बेटा? ये भोगवा नदी के किनारे पाया जाता है। लोभी याद रखिएगा, लोभी बर्ड भोगवा नदी के किनारे पाया जाता है, यहाँ से नोट करेंगे यहाँ पर। और ये गल्फ ऑफ कैम्बे के पास में है। कहाँ पर है ये? गल्फ ऑफ कैम्बे के पास में है। पहली बात, ये पहला मानव निर्मित पोर्ट हुआ करता था। एंड यहाँ पर डॉकयार्ड मिला है, राइस हस्क मिले हैं, फायर अल्टर्स मिले हैं। इसके साथ साथ में यहाँ पर चेस या शतरंज जैसे खेलने वाली चीज़ें जो हैं वो भी प्राप्त हुई हैं यहाँ से। तो ये सब के लिए आपका ये लो, काली लोथल आपका इंपॉर्टेंट माना जाएगा, राइट। आगे बढ़ते हैं। उसके अलावा नेक्स्ट आता है आपका सुरकोतड़ा। तो Surkotada is discovered by JP Joshi in the उन्नीस सौ चौंसठ गुजरात। इसकी खोज उन्नीस सौ चौंसठ में जेपी जोशी ने गुजरात में की। एंड यहाँ पर घोड़ों की हड्डियाँ पाई गई हैं। याद रखिएगा ये एक जगह है जहाँ पर घोड़ों की हड्डियाँ पाई गई हैं। क्योंकि घोड़े कैसे दौड़ते हैं? सरपट दौड़ते हैं। घोड़े कैसे दौड़ते हैं? सरपट सरपट दौड़ते हैं। सरपट से क्या हो जाएगा? सुरकोतड़ा, राइट। ऐसे याद रख सकते हैं, सर और सर, ठीक है। यहाँ से आपकी घोड़ों की हड्डियाँ प्राप्त हुई हैं, मोती प्राप्त हुए हैं यहाँ से। और एक और इंपॉर्टेंट आपके लिए साइट जो है आपकी बनावली। बनावली की जो खोज की है वो आर एस बिष्ट ने उन्नीस सौ चौहत्तर में की है और ये Hisar district of the Haryana में पाई जाती है। तो आपका नेक्स्ट पॉइंट। दूसरा पॉइंट यहाँ पर, यहाँ पर भी मोती बनाने की आपको क्या मिली, कला देखने को मिली है। जौ के साथ यहीं से मिले हैं। और इसके अलावा प्री हड़प्पन और हड़प्पन कल्चर के जो दोनों के संस्कृतियों के मिलने वाले जो साक्ष्य मिले हैं वो कहाँ से मिले हैं हमको, वो भी हमें यहीं से मिले हैं, जिसको बोलते हैं बनावली। क्या बोलते हैं? बनावली, ठीक। आगे बढ़ते हैं। अब देखो धोलावीरा। धोलावीरा आपके लिए इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाएगी कि धोलावीरा अभी हाल ही में यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में घोषित हुई है। ये यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में घोषित हुई है, ये याद रखिएगा। वर्ल्ड हेरिटेज साइट में क्या हुई है, ये आपकी ऐड हुई है, ठीक है। आर एस बिष्ट ने इसकी खोज की उन्नीस सौ पचासी में। इसके अलावा गुजरात के रण ऑफ कच्छ में क्या ये पाया जाता है, ठीक है बात। चलिए, इसके अलावा यहाँ पर क्यों फेमस है, क्यों इसको यूनेस्को ने शामिल किया है, क्योंकि यहाँ पर जो जल प्रबंधन प्रणाली है, इनका जो वाटर मैनेजमेंट की टेक्निक है, ये इतनी ज़्यादा अद्भुत है कि आज के ज़माने में जो सिविल इंजीनियरिंग करके लोग इंजीनियरिंग करते हैं वो इस पद्धति का यूज़ करते हैं। लेकिन उस टाइम पर इन लोगों का इतना बढ़िया था कि ये लोग यहाँ पर जलाशय वगैरह या जल प्रणाली का इतना अच्छा उपयोग जानते थे कि घरों में नालियाँ, घरों में कुएँ, किचन का पानी कहाँ जाना चाहिए, टॉयलेट का पानी कहाँ जाना चाहिए और पीने का पानी कहाँ से जाना चाहिए, नालियों से पानी कैसे जाना चाहिए, ये सारी प्रणालियाँ यहाँ पर देखने को मिलती हैं कहाँ पर, धोलावीरा में। इसी वजह से धोलावीरा को यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में घोषित किया गया, राइट। आगे बढ़ते हैं। अब कुछ फेज के बारे में जान लेते हैं कि भाई इंडियन वैली वैली सिविलाइजेशन के या हड़प्पा सभ्यता के क्या क्या फेज रहे हैं। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन को तीन फेजों में, तीन चरणों में बांटा गया है। जो पहला आता है आपका, जिसको बोलते हैं हम लोग अर्ली हड़प्पन फेज। क्या बोलते हैं इसको बेटा? अर्ली। आपको पास परचेस करना है, मैं आपको बता दूंगा कैसे पास परचेस करना है, डोंट वरी, इसके लिए आप लोग बिल्कुल परेशान मत होइए। पास देखिएगा कि वीडियो में नीचे आप क्लिक करोगे यहाँ पर, क्या बोलते हैं, आ, क्या नाम है आपका बेटा, यहाँ पे देखेंगे आप नीचे लिंक दिया होगा आपको, यहाँ देखिएगा, ठीक है, क्या नाम है, उत्कर्ष उपाध्याय जी, वहाँ पे लिखा होगा आप लोगों को Buy Yearly Testbook Pass, उस लिंक को क्लिक करेंगे, वहाँ पे Coupon Code मेरा कोड डाल देंगे, आपको वहाँ पर मिल जाएगा सब कुछ, ठीक है। उत्कर्ष उपाध्याय मेरा लास्ट में आप लोगों को बता दूंगा कैसे करना है, ठीक है, इसके लिए एकदम से परेशान मत होइए आप लोग, मैं बता दूंगा, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखो पहला फेज है आपका अर्ली हड़प्पन फेज माना जाता है कि भैया ये पूर्व प्रारंभिक आपका हड़प्पा चरण है यहाँ पर, और ये तैंतीस सौ से छब्बीस सौ तक चलता है। उसके बाद जो मैच्योर हड़प्पन साइट आता है, मैच्योर हड़प्पन फेज या जिसको बोलेंगे परिपक्व हड़प्पा चरण आता है, ये छब्बीस सौ से उन्नीस सौ बीसी तक आता है। और इसके बाद आता है आपका लेटर हड़प्पा फेज या बोला जाए इसको बाद का हड़प्पा का काल, जो कि उन्नीस सौ से तेरह सौ बीसी तक माना जाता है। तो ये तीन हड़प तीन आपको कालों में हड़प्पा सभ्यता को बांटा गया है, ठीक है बात। चलिए ठीक है बात, आगे बढ़ते हैं। तो ये खरीद दीजिए, वहाँ से देखिए लिंक डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा, बस वहाँ पे Coupon Code डाल दीजिएगा, एक सौ पच्चीस रुपये का ऑफ आपको सीधे मिल जाएगा आज ही। आगे देखते हैं। अब देखो सिंपल बताया आप लोगों को, अगर आपसे सवाल पूछा जाए कि किसको हाकड़ा फेज के नाम से जानते थे, तो याद रखिएगा कि जो अर्ली हड़प्पन फेज आता है तैंतीस सौ से तैंतीस सौ से छब्बीस सौ वाला, तैंतीस सौ से छब्बीस सौ वाला जाता माना जाता है, इसको क्या मानते हैं हम लोग, हाकड़ा फेज के नाम से जाने जाते हैं। और ये कहाँ पर, घाघर एंड हाकड़ा रिवर वैली है, वहाँ पर इसको मिलता है आपका अर्ली हड़प्पन फेज। तो इसके साथ से कहाँ से मिलते हैं हमारे, घग्गर और हाकड़ा रिवर वैली से मिलते हैं, और इसी को हम लोग हाकड़ा फेज के नाम से भी जानते हैं, ठीक है बात। चलिए इसके अलावा वहाँ पर हम लोगों ने देखा कि जो हमारा जगह पाई जाती है जहाँ से बेबीलोन से हमारे व्यापारिक संबंध हुआ करते थे, क्रॉप्स का कल्टीवेशन हुआ करता था, फसलों की खेती हुआ करती थी, जिसमें कि मटर हुआ करती थी, मटर हुआ करती थी, तिल हुआ करती थी, और इसके साथ साथ में खजूर थे, कॉटन था, ये सब चीज़ें यहाँ पर उस टाइम पर उगाई जाती थी हड़प्पा सभ्यता में। इसके अलावा अगर टाउन प्लानिंग की बात करें, टाउन प्लानिंग बहुत ही गजब का था, बहुत ही गजब का। मतलब रोड जो आजकल हम देख रहे हैं कि जो प्लान रोड बनते हैं, नाइन्टी डिग्री पर रोड कट कर रहे हैं, ग्रिड सिस्टम था, इसको बोलते थे ये लोग, ग्रिड सिस्टम बोलते थे। इसके अलावा देखिएगा कि हड़प्पा और मोहनजोदड़ो दो ऐसे शहर हैं जिसका खुद का सीटाडेल पाया गया है, खुद का सीटाडेल पाया गया है, और ऐसा माना जाता है कि यहाँ पर जो रूलिंग क्लास हुआ करती थी वो यहाँ पर रहती होगी, जिस वजह से ये थोड़ा सा ऊंचा बनाया गया था। और इसके साथ साथ में यहाँ पर पक्की ईंटों के घर पाए गए हैं, पक्की ईंटों के घर पाए गए हैं, याद रखिएगा। और यहाँ पर ग्रिड प्रणाली पाई गई है। ग्रिड प्रणाली मतलब है कि घरों के बीच में जो रोड थे वो एक दूसरे को 90 डिग्री पे कट करते थे, और इसका फ़ायदा ये हो जाता था कि जब कभी हवा चलती थी तो हवा का वेंटिलेशन सही रहता था, नालियाँ वगैरह बनाने में आसानी रहती थी, और इसके साथ साथ में हवा चलती थी तो ऐसा माना जाता था कि वहाँ पे उस एरिया में खुद ही अपने आप ही ऑटोमेटिक पेड़ पौधे पत्तियाँ वगैरह गिरती ना, कूड़ा वगैरह खुद ही उस टाइम पर साफ हो जाया करता था। और जली हुई ईंटों का प्रयोग किया गया, जो भट्टे की ईंटें होती हैं जो आज हम लोग आज यूज करते हैं, वैसी ईंटों का प्रयोग हुआ गया है।
और आपका ड्रेनेज सिस्टम की बात करें, निकास प्रणाली बहुत अच्छी थी, जल निकास की प्रणाली, इसके लिए धौलावीरा फेमस है। कोर्ट यार्ड मिला है, आंगन मिला है, बाथरूम वगैरह बनी हुई थी घरों में, तो ये बहुत ही मतलब रिच कल्चर माना जाता है। इसी वजह से इस कल्चर को हम लोग अर्बन कल्चर के नाम से भी जानते हैं कि भाई अर्बन कल्चर था, रूरल कल्चर ये नहीं था। इस बात को भी आप लोग क्या करेंगे, नोट करके रखेंगे एकदम, ठीक। आगे बढ़ते हैं, कृषि की बात करें, एग्रीकल्चर की बात करें, तो एग्रीकल्चर में देखा जाए कि मोस्टली इनके जो एरिया हुआ करते थे, ये एरिया या जो खेत हुआ करते थे इनके, वो नदियों के किनारे थे, क्योंकि तब ट्यूबवेल या नहर वगैरह नहीं, नहीं हुआ करती थी, तो नदियों से ही पानी को ये लोग यूज करते थे। किसके लिए? खेती के लिए, ठीक है बात। चलिए, और खेती किससे करते थे? बैलों को, बैलों से करते थे खेती, बैलों से खेती करते थे, बैलों से जुताई के लिए इस्तेमाल किया जाता था। और इसके अलावा याद रखिएगा कि अफगानिस्तान में एक जगह पड़ती है, अफगानिस्तान में जो जगह पड़ती है उसका नाम है सुर्तघई। तो सुर्तघई अफगानिस्तान में एक जगह है जहाँ पर नहरों के साक्ष्य मिले हैं कि ये लोग नहरों का भी इस्तेमाल करना जानते थे, नदियों से पानी को कैसे लेके आना है अपने खेतों तक, इसलिए उन्होंने नहरों का भी निर्माण वहाँ पर किया था। और वो जगह पाई जाती है कहाँ पर? अफगानिस्तान में सुर्तघई एक जगह है, याद रखिएगा। चलिए ठीक है, आगे बढ़े, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। कोई दिक्कत यहाँ तक, कोई डाउट, कोई भी सवाल हो आप लोग सवाल पूछ सकते हो, एकदम शांति से मत बैठिए। चलिए, इसके अलावा देखिए यहाँ पर क्या हुआ कि घोड़े वगैरह के निशान मिले हैं, घोड़े की हड्डियाँ मिली हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं पाया गया कि वहाँ पर लोग घोड़े का यूज़ करना जानते थे। हो सकता है कभी कोई विजिटर आया हो, हो सकता है कभी कोई व्यापारी आया हो, हो सकता है कि बाद में जो अटैकर अटैकर आए हों जिन्होंने इन पर अटैक किया, क्योंकि अलग अलग थ्योरियाँ दी गई हैं इसके पतन को लेकर, तो वहाँ से कई सारे कंक्लूजन यहाँ से निकल के आते हैं। इकोनॉमी की बात करें, अर्थव्यवस्था की बात करें, तो अर्थव्यवस्था में यहाँ पर ये लोग मोहरों का यूज करते थे। मोहरों के यूज के साथ साथ में आपका ये क्या करते थे, स्क्रिप्ट जो होती थी सबके लिए समान होती थी। ऐसा नहीं था कि अलग अलग भाषाओं का यूज करते थे, एक ही भाषा के यूज उपयोग करते थे। और चीज़ों को नापने के लिए इनके पास नाप तोल के लिए इनके इनके वो भी थे, क्या बोलते हैं, किलोग्राम या वजन भी हुआ करते थे, जिससे चीज़ों को नापते थे। इसके अलावा याद रखिएगा कि ये व्यापार करते थे, स्टोन का व्यापार करते थे, मेटल का, धातुओं का व्यापार करते थे, और सेल यानी कि किसका, खोल वगैरह जो पाए जाते हैं, सीप मोती वगैरह के होते हैं, उनका भी ये लोग क्या करते थे, व्यापार करते थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। और चीज़ों की बार्टर सिस्टम चला करता था। बार्टर सिस्टम का मतलब है कि चीज़ों के बदले चीज़ों का आदान प्रदान किया जाता था, ऐसे ही यहाँ पर व्यापार चलता था। कोई भी यहाँ पर मुद्रा नहीं चलती थी कि भाई चीज़ों के लिए मुद्रा चल रही है, ये लोग बार्टर सिस्टम को उपयोग करना जानते थे। ठीक है, और यहाँ पर अफगानिस्तान में, अफगानिस्तान में क्या बनाई गई थी एक इनकी, इन्होंने अपनी एक ट्रेडिंग कॉलोनी बनाई हुई थी जो क्या करती थी, आपकी सेंट्रल एशिया के साथ व्यापार करती थी, क्योंकि यहाँ से जो एग्रीकल्चर है, खेती वगैरह है, बहुत होती थी यहाँ पर, और इसी जगह से दूसरी जगह पर बाद में क्या होने लगा, उसका ट्रांसफर होने लगा। तो अफगानिस्तान में इन्होंने क्या बनाया, अपना एक सेंटर बनाया जहाँ से ये व्यापार किया करते थे। ठीक है बात। चलिए, करहल क्लासेस बेटा उसकी बात कल करेंगे, लेखपाल में बात करेंगे। आगे बढ़ते हैं, क्राफ्ट की बात करें बेटा, चलिए क्राफ्ट की बात करें, शिल्प की बात करें तो शिल्पकारी ये लोग जो करा करते थे वो किसमें करते थे बेटा, ये ये मैक्सिमम किसका यूज करते थे, ब्रॉन्ज का यूज करते थे। मैक्सिमम लोग किसका यूज करते थे बेटा, ब्रॉन्ज का यूज इनके द्वारा मैक्सिमम किया जाता था। पहली बात तो नोट करिएगा। और ये सवाल पिछली बार UPSSC PET में पूछा गया था कि Khetri copper mines of the Rajasthan, last बार मैंने पढ़ाया था आप लोगों को, कुछ लोग सही करके आए थे, कुछ लोग गलत करके आए थे। तो खेतरी कॉपर माइंस पाई गई राजस्थान में, याद रखिएगा। तो राजस्थान से ये कॉपर को निकालते थे। लेकिन टिन की बात करें, टिन टिन को ये लोग नहीं निकालते थे, टिन का ये लोग क्या करते थे, इंपोर्ट करते थे। और कहाँ से मंगाते थे ये, अफगानिस्तान से टिन को क्या करते थे ये, इंपोर्ट करते थे अफगानिस्तान से। ठीक है बात, दो पॉइंट यहाँ से याद रखेंगे। इसके अलावा देखेंगे कि बोट मेकिंग, बोट मेकिंग बोले तो नाव बनाना आता था इन लोगों को, बीड बनाना आता था। बीड मतलब बीड वो वाली बीड नहीं जो आप समझ रहे हैं, बीड का मतलब होता है मोती, मोती वगैरह की मालाएं, सीप वगैरह निकालना, मोती वगैरह निकालना। तो इन बीडों का बनाना भी इन लोगों को क्या आता था, आता था, इनको अच्छे से आता था। सील बनाते थे, सीलों का व्यापार भी किया जाता था। टेराकोटा, जिसको टेराकोटा बोलते हैं हम लोग, आ, क्या बोलते हैं, टेराकोटा इन द सेंस की टेराकोटा कहते हैं जी, मिट्टी के खिलौने। तो मिट्टी के खिलौने भी हमारे कहाँ से प्राप्त हुए हैं, हमारे टेराकोटा मिले यहाँ पर। ठीक है, इसके अलावा ये ज्वेलरी का यूज़ करना जानते थे, सिल्वर का यूज़ करना जानते थे, गोल्ड का यूज़ करना जानते थे। कई सारे ऐसे कीमती पत्थर थे जिनकी उन्होंने आभूषण और और ज्वेलरी वगैरह जो है वो बना रखी थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं इधर चलिए। और कुम्हार का वहाँ पे, कुम्हार का भी वहाँ पे नाम होगा, कुम्हार यहाँ पे चक्का यूज करते थे, जो चक्का देखते हैं ना आप लोग घुमाने के लिए, बर्तन बनाने के लिए, उस टाइम पर ये लोग इसी तरीके के चक्के का यूज किया करते थे। ठीक है बात, आगे बढ़ते हैं। चलिए रीजन की बात करें, धर्म की बात करें तो धर्म ऐसा कोई खास धर्म नहीं था हड़प्पा सभ्यता वासियों का। और कई सारी जो टेराकोटा की जो मूर्तियां पाई गई हैं, लकड़ी ल, ल, क्या बोलते हैं, मिट्टी की जो हमें मूर्तियां मिली हैं, इन मिट्टी की मूर्तियों में आप देखिएगा कि टेराकोटा की बहुत सारी मूर्तियां जो हमको है प्राप्त यहाँ से हुई है, जहाँ पर इन्होंने मदर गोडेस को बहुत बार छापा हुआ है। तो ऐसा लगता है कि मदर गोडेस यहाँ बोला जाए तो यहाँ से मातृ की क्या करते थे, ये पूजा करते थे, पहली बात। और दूसरी बात याद देखिएगा कि इन्होंने अर्थ को, इन्होंने एक फर्टिलिटी गॉडेस मान रखा था, अर्थ को एक उर्वरका या उर्वरा देवी के तौर पर इन्होंने पूजा की थी कि भाई जो कुछ मिलता है इनको अर्थ से या पृथ्वी से मिलता है, तो उसकी पूजा करना भी इनका धर्म था, ये याद रखिएगा यहाँ से। और इसके साथ याद रखिएगा कि इन्होंने पृथ्वी की पूजा उसी तरीके से की जिस तरीके से इजिप्टियंस ने अपनी नील नदी की पूजा की और नील नदी को वहाँ की देवी, वहाँ की जननी और वहाँ का माँ माना है। इसी तरीके से इन लोगों ने पृथ्वी को क्या माना है, माँ माना, क्योंकि पृथ्वी इनको क्या देती है, अन्न प्रदान करती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, वेरी गुड। और यहाँ पर एक पशुपति महादेव की फोटो मिली है, क्या मिली है, पशुपति महादेव की एक फोटो मिली है और वहाँ पर वो जानवरों से क्या है, घिरे हुए हैं। तो कोई बता सकता है कि वो कौन से जानवर हैं जिनसे हमारे पशुपति महादेव जो है वो घिरे हुए हैं? तो पशुपति महादेव जो घिरे हुए हैं वो किससे घिरे हुए हैं बेटा, एलिफेंट से घिरे हुए हैं। एलिफेंट, टाइगर, राइनोसोर और बफेलो, ये चार एनिमल हैं जिनसे वो घिरे हुए पाए जाते हैं पशुपति महादेव। ठीक है, तो इसको अब क्या करेंगे आप लोग, याद कर लेंगे, ठीक है। चलिए, एलिफेंट, टाइगर, राइनोसोर्स या फिर आपका आ जाएगा बफेलो। तो ये सारे जानवर पशुपति महादेव के आसपास बैठे हुए हैं, ठीक है बात। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलो, और देखा जाए यहाँ पर कि ये किसकी पूजा करते थे, तो यार ये ट्रीज और एनिमल्स की ज़्यादा पूजा करते थे, ट्री और एनिमल की ज़्यादा पूजा करते थे, वृक्षों और वृक्षों और किसकी, पौधों की, पौधों की और जानवरों की ज़्यादा पूजा करते थे, ठीक है। चलिए डिक्लाइन के पीछे पूछे, डिक्लाइन के पीछे इनका क्या कारण था, क्यों इनका डिक्लाइन हुआ इंडस वैली सिविलाइजेशन का। तो कुछ लोग बोलते हैं, एक थ्योरी बोलती है कि भाई आ, क्या बोलते हैं इनको, आर्यंस ने क्या किया, इन पर हमला कर दिया, आर्यंस ने हमला किया जिस वजह से क्या हो जाएगा, इनकी समाप्ति हो जाती है। लेकिन आर्यंस हमला क्यों करेंगे, आर्यंस तो धीरे धीरे झुंडों में आए, एक एक करके आए, इकट्ठे तो आर्यंस आए नहीं कि भाई एक बार में आ गए, पूरी हड़प्पा खत्म कर दिया और हड़प लिया। और मान लीजिए आर्यन ने ही हड़प्पा को खत्म किया था तो आर्यन फिर यहीं आके रहने लग जाते, बाद में आर्यन अपने लिए झोपड़पट्टी घर क्यों बनाएंगे। तो ये कुछ चीज़ों की वजह से इसको सपोर्ट मिला और ज़्यादा चीज़ों की वजह से इसको निगलेक्ट किया गया। तो ये वाली थ्योरी जो है नहीं मानी जाती, बट याद रखिएगा ये भी एक थ्योरी हमारे यहाँ पाई जाती है। इसके बाद आप देखेंगे कुछ लोगों ने बोला कि यार इंडस वैली सिविलाइजेशन के नेचुरल कारण हो सकते हैं कि बाढ़ में आपके ख़त्म हो सकती है, हो सकता है बाढ़ आई हो, पूरी सभ्यता ही नष्ट हो गई हो, लोग वहाँ से शिफ्ट हो गए हों, या हो सकता है कोई भूकंप वगैरह आया हो, कुछ भी आया हो, तो ऐसे करके भी कुछ साक्ष्य हमारे मिलते हैं, ठीक है बात। चलिए, या कोई टेक्टोनिक डिस्टर्बेंस हुआ जिस वजह से सब कुछ क्या हुआ अंदर धंस गया, ठीक है, या आपकी वर्षा के पैटर्न में बदलाव हुआ हो, रेन आपका या मौसम वगैरह की वजह से भी लोग वहाँ से क्या कर सकते हैं, बदल सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे करके कई सारे आपके रीजन मिलते हैं जिस वजह से माना जाता है कि इन्होंने, चलिए कई सारे माने जाते हैं जिस वजह से हड़प्पा सभ्यता क्या हुआ यहाँ पर खत्म हुआ, ठीक है। अब यहाँ से कौन सा सही है कौन सा गलत है ये तो अभी तक कोई भी नहीं बता पाया है, कोई नहीं बता पाया, ठीक है बात। चलिए, हाँ प्रश्न पूछा जाता है कौन सा जानवर यहाँ पे नहीं था, एकदम सही बोल रहे हैं आप कराल क्लासेस जी। चलो ठीक, जैसे देखेंगे पशुपति महादेव देखेंगे, यहाँ पे आपको जानवर दिख रहे होंगे। यहाँ पर एक तो जानवर आपका ये दिख रहा है इस जगह पर, दूसरा जानवर आपका ये है, तीसरा जानवर यहाँ पे ये है, और चौथा जानवर देखेंगे यहाँ पर ये है, और ये यहाँ पर ये है। ये जानवर आपको देखने को मिलेंगे यहाँ पर, और इसी बेसिस पर पता लगाया गया कौन कौन से जानवर वहाँ पर पाए जाते थे, ठीक है। चलिए, जो भी रीजन रहा हो, प्रशांत कुमार जी वाटर रीजन जो भी रहा हो। चलिए, इसके अलावा देखिएगा कि हिंदू कुश के साथ इनका व्यापार हुआ करता था, जो हिंदू कुश की पहाड़ियाँ पाई जाती हैं अफगानिस्तान में, यहाँ तक उनका क्या था, कॉन्टैक्ट था, क्योंकि यहाँ से हमको पता लगता है कि हिंदू कुश की जो पहाड़ियाँ आपको दिख रही हैं वाली, ये इस जगह पर ये पहाड़ियाँ जो दिख रही हैं, यहाँ पर एक एक वो पाया जाता है, पत्थर पाया जाता है जिसको बोलते हैं लाम्बार्ड, लम्बार्ड या लम्बार्ड करके बोलते हैं उस क्वेश्चन को। नीले रंग का पत्थर होता है, वो नीले रंग का पत्थर जो है वो यहीं पर पाया जाता है। और हड़प्पा सभ्यता में लोगों ने उन पत्थरों का यूज किया घरों में सजावट के लिए, मनका वगैरह के लिए। तो सवाल ये आता है कि वो पत्थर इनके पास आते कहाँ से थे, तो ऑब्वियस सी बात है इनके पास जो पत्थर आते थे वो हिंदू कुश की पहाड़ियों से ही आते थे। हिंदू कुश पहाड़ियों तक इनका व्यापार संबंध क्या था यहाँ पर स्थापित था, ठीक है। चलिए, अब यहाँ से कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे और वो क्वेश्चन आपके सामने हैं, लेकिन इससे पहले मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ। यहाँ पर एक क्लास आपकी डेली चलेगी, कितने बजे? सात पी एम पर चलेगी। तो सात पी एम पर आप लोग एकदम से आना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, सात बजे डेली सात बजे, और मॉर्निंग सात बजे, मॉर्निंग सात ए एम पर।
करंट अफेयर क्लास चल रही है, करंट अफेयर क्लास चल रही है यहाँ पर मॉर्निंग सेवन एम पर करंट अफेयर क्लास चल रही है, ठीक है बात। दूसरा पॉइंट यहाँ से आता है, देखिएगा मॉर्निंग सात ए एम करंट अफेयर्स की क्लास और तीन बजे आती है लेखपाल की क्लास। तो ये सारी क्लासें आप लोग कर सकते हैं, ठीक। कोई डाउट, कोई दिक्कत यहाँ तक? वेरी गुड, चलिए कोई डाउट नहीं I think आप लोगों को यहाँ तक कोई डाउट नहीं है। हाँ पहले हिंदी चलती थी इस टाइम पर, लेकिन अभी आपका क्या चल रहा है, अभी आपका हिंदी शायद छः से सात हो गई है। अभी आपका यहाँ पर ये आपके जीएस चलने लगी UPSSSC PET की, तो यहाँ पर आप क्लासें जो है वो कर सकते हैं यहाँ पर। और TESTBOOK पास किसको खरीदना था? उत्कर्ष उत्कर्ष उपाध्याय जी को खरीदना था। उत्कर्ष उपाध्याय आप क्या करेंगे, डिस्क्रिप्शन में जाएंगे और डिस्क्रिप्शन में जाके नीचे देखेंगे, TESTBOOK का नीचे जाएंगे ओपन इसी वीडियो के नीचे, तो यहाँ पर आपका पहला, दूसरा, तीसरा, तीसरा जो लिंक पड़ा हुआ है Buy Yearly Testbook Pass, उसको क्लिक करेंगे, आप एक पेज पे आ जाएंगे। अभी दिखा दूंगा आप लोगों को किस तरीके से आपको जाना है। उस पेज पर अगर आप क्लिक करोगे, अपना नंबर डालोगे और Coupon Code अप्लाई करोगे तो ऑटोमेटिक उसके प्राइसेस जो है पहले से ही कम हो जाएंगे, ठीक है बात। चलिए मोहरों के क्या नाम थे? मोहरों के नाम जो है वो नहीं पूछे जाते हैं, so don't worry about that. Arvind Gupta ji, उसका कोई भी परेशान होने की ज़रूरत आपको नहीं है। चलिए सवाल बताइए आपका, एक दो सवाल देख लेते हैं क्योंकि टाइम आपका हो चुका है। सात पचास तक क्लास चलेगी आपकी है। Consider the following Indus Valley Civilization sites and their significance. ये पीडीएफ मैं आपको डाल दूंगा अभी यूट्यूब पर, वहाँ जाके आप इसके क्वेश्चन जो हैं वो सॉल्व कर लीजिएगा। और इसके साथ साथ में जाइएगा आप, आप अपने, अपने ऐप पर जाइएगा, ऐप पर जाने के बाद वहाँ पर सर्च मारिएगा Indus Valley Civilization. Indus Valley Civilization का जो भी क्विज वहाँ पर पड़ी हो, जो भी टेस्ट पड़ा हो, उस पूरे टेस्ट को आप लगा लीजिएगा, उसको कर लीजिएगा और कोई दिक्कत नहीं वहाँ पर, ठीक है। क्लियर ये चीज़? चलो बताइए बेटा, कोई सवाल आप लोगों को पूछ लीजिए जरा मुझसे। ए आंसर दिया गया क्लास में only two. Chanhudaro city without city without a citadel, Dholavira dockyard. और आप लोगों के यहाँ देखिए कल से क्या रखेगा, तीस क्वेश्चन रहेंगे आप लोगों के, थर्टी क्वेश्चन रहेंगे क्लास में, थर्टी क्वेश्चन के साथ में आपके क्या रहेगी, थ्योरी रहेगी, सिर्फ थ्योरी थ्योरी नहीं रहेगी। ये थोड़ा चैप्टर बड़ा था टॉपिक इंडस वैली सिविलाइजेशन, जिस वजह से आपका रह गया ये, ठीक है। चलो तो आंसर हो जाएगा बेटा यहाँ से क्या हो जाएगा, only second is the right answer. कौन सा पूछा, नॉट करेक्टली मैच पूछा है, नॉट करेक्टली मैच पूछा है यहाँ पर, कौन सा करेक्टली मैच नहीं है। तो चौंदड़ो जो सिटी पाई जाती है इसमें कोई भी सिटाडेल नहीं पाया गया, ये बात सही है। राखी गढ़ी की बात करें तो राखी गढ़ी सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा भारतीय स्थल है, ये भी बात क्या है एकदम से सही है। लेकिन यहाँ पर जो धौलावीरा है, धौलावीरा उसको पोतगा बोलते हैं, धौलावीरा यानी कि डॉकयार्ड जिसको बोलते हैं, ये डॉकयार्ड जो है हमारा धौलावीरा डॉकयार्ड, डॉकयार्ड आपका धौलावीरा में नहीं मिला, ये कहाँ मिला बेटा, लोथल मिला है। किस जगह पर मिला है ये, लोथल मिला है, तो लोथल इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। क्लियर हो गई ये चीज़।
हाँ टेलीग्राम पीडीएफ में अभी शेयर कर दूंगा, डोंट वरी उत्कर्ष उपाध्याय जी, लोथल हो जाएगा, ठीक है। चलो एक सवाल और देखते हैं फटाफट स्पीड में, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसको खत्म करेंगे। Given below are certain facts about the Indus Valley Civilization, choose the input which gives the correct information about the same. इतने बड़े बड़े सवाल आपके UPSSSC PET में नहीं आएंगे, UPSSSC PET में आपके आसान सवाल आएंगे। पहला पॉइंट तो ये नोट कर लीजिएगा, ठीक। चलिए, लेकिन मैंने इसलिए डाल दिया कि आप लोगों का यहाँ पर जो मैक्सिमम पॉइंट है वो क्या हो जाए, यहाँ पर कवर हो जाए। जैसे पहला question, Indus Valley Civilization also known as Harappa because he was the most famous ruler of that time. ऐसा कुछ नहीं था कि उसका हड़प्पा नाम रखा गया, वहाँ के प्रसिद्ध शासक थे, ये नहीं था। पहला साइट जो खोजी गई थी वो कौन थी, हड़प्पा थी, जैसे वजह से उसका नाम हड़प्पा पड़ता है। सेकंड आता है आपका सिंधु घाटी की सभ्यता। सिंधु घाटी की सभ्यता में जहू, जौ, गेहूँ, दालें आदि फसलें उगाई जाती थी यहाँ पर, ठीक है। तो आपका बी वाला हो जाएगा। और Indus bronze statue in a girl sitting posture, sitting position में नहीं मिली है, खड़े हुए डांस कर रही है वो, तो ये वाला गलत हो जाएगा यहाँ पर। Religion like Hindus, Buddhism and the Islam were practice, Hindu, Muslim, Sikh, ईसाई कुछ नहीं था यहाँ पर, सिर्फ लोग वहाँ पर नेचर की और आपको गॉड की पूजा करते थे यहाँ पर, ठीक है। आगे रखते हैं तो सी आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, C answer is the correct. तो ऐसे करके सवाल आपके कुछ बनेंगे और आपको प्रैक्टिस भी करा दूंगा। और अगर मैं आपसे पूछूं यहाँ से कि बेटा क्या आपका कल का शेड्यूल क्या है, कल आप कल को आपको क्या पढ़ना है, तो कल का टॉपिक बता देता हूँ आप लोगों के सामने। और आप लोग जाके आप लोग जो पीडीएफ आपके सिलेबस सिलेबस की शेड्यूल की वो डाउनलोड कर लीजिएगा, काफ़ी काम आपके आने वाली है। कल हमारा जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा वैदिक। एक मिनट रुकिएगा, चलिए ठीक, कोई डाउट आप लोगों को जब बताइए मुझे, किसी तरीके कोई डाउट है अभी भी? कल का टॉपिक क्या है? हाँ वैदिक सो रहा है, कल वैदिक पढ़ेंगे हम लोग, वैदिक कल्चर पढ़ेंगे कल। तो कल का टॉपिक जो रहेगा वो रहेगा कौन सा, वैदिक। और पीडीएफ में भी डाल दूंगा क्वेश्चन, आप लोग क्या करेंगे लगा लीजिएगा। और इसके बाद आप लोग ऐप पर जाइए सीधे, क्योंकि यहाँ पर क्वेश्चन कभी मिलेंगे कभी कम मिलेंगे। सीधे आप ऐप पर जाइए, ऐप पर आप सर्च बॉक्स में डालिएगा इंडस वैली सिविलाइजेशन। क्या डालेंगे, इंडस वैली सिविलाइजेशन डालेंगे वहाँ पर। और जिस वजह से क्या हो जाएगा, वहाँ पर आपको जो क्वेश्चन मिल जाएंगे उसको आप लोगों को क्या करना लगाना है, ठीक है, क्लियर। तो कल शाम को सात बजे वैदिक और सुबह कल सात बजे आपकी करंट अफेयर्स क्लास है, उसमें आप लोग आना बिल्कुल मत भूलिएगा, ठीक है। तो चलिए, तो इधर देखेंगे हम लोग जो सिलेबस में दिख रहा है वो क्या दिख रहा है हमें।
कल का टॉपिक हो जाएगा वैदिक कल्चर हो जाएगा, कल वैदिक बारे में पढ़ेंगे। और हर सैटरडे को याद रखिएगा, हर सैटरडे को सेम टाइम पर आपका क्या हुआ करेगा, मॉक पेपर भी हुआ करेगा। याद रखिएगा हम लोग मॉक को भी साथ साथ लेके चलेंगे, मॉक को भी साथ लेके चलेंगे। तो मॉक पेपर आपका कब होगा, हर सैटरडे होगा सेम टाइम पर। मैराथन जो चलेगी वो तो चलेगी, लेकिन मॉक भी लूँगा यहाँ पर। और कल का टॉपिक जो है वो वैदिक कल्चर है। और परसों का टॉपिक बता दूँ आप लोगों को, परसों टॉपिक कौन सा है देखें यार, परसों का टॉपिक कौन सा है। चलिए तो कल परसों टॉपिक कल अपडेट कर दिया जाएगा। अभी जाके आप लोग क्या करिए, TESTBOOK पास को क्या करिए, परचेस करिए, ठीक है। क्लियर हो गई चीज़। मॉक टेस्ट आपका रहेगा, मीनल देवगड़े जी मॉक टेस्ट आपका रहेगा, हर सैटरडे को मैं मॉक टेस्ट लूँगा आपका यहीं पर। लाइव मॉक टेस्ट रहेगा जिसमें हम लोग क्या करेंगे, अपनी परफॉर्मेंस चेक करेंगे। और डेली मैं आपको होमवर्क दूंगा, अभी मैं आपकी सीट बनवा दूंगा एक, कल से मैं आप लोगों को लिंक भी दे दिया करूँगा यहाँ पर। तो याद रखिएगा यूज कोड यहाँ पर एपीएस पास कोड का यूज कर लेना और TESTBOOK पास को आज ही खरीद लीजिए, आज आपको एक सौ पच्चीस रुपये का ऑफ यहाँ पर सीधे सीधे मिल रहा है। ठीक है बात, चलिए फिर मिलते हैं, तब तक के लिए टाटा बाबा टेक केयर। सुबह मिलेंगे सात बजे करंट अफेयर्स की क्लास में, तब तक के लिए tata bye bye take care guys.